हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Adelaide Strikers versus Brisbane Heat के बीच में जो 46 मैच खेला जाएगा बिग बैश लीग का। इस मैच को हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। आपको देंगे Dream11 की टीम, साथ ही साथ आपको बताएंगे प्लेयर्स के क्या है रिसेंट फॉर्म और क्या चल रहे हैं स्टैट्स। कुछ बड़े प्लेयर्स इस मैच में खेलेंगे जैसे कि ट्रेविस हेड हो गए, माइकल नेसर हो गए, तो उनके बारे में आपको बताऊंगा स्टैट्स क्या है, बैटिंग पोजीशन क्या है और इस मैच में कहाँ पर बैटिंग करते हुए देख सकते हैं। सो वीडियो को बिल्कुल आखिरी तक देखिएगा, ये मैच आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि कुछ प्लेयर जो हैं वो नए हैं और उनका बैटिंग पोजीशन शायद आपको पता नहीं होगा, बट मैं आपको प्लेइंग 11 के साथ बैटिंग पोजीशन सब कुछ बता दूंगा क्योंकि इस वीडियो को बनाने में लगभग पाँच छः घंटे लगे हुए हैं। तो मैंने सब कुछ रिसर्च करके यहाँ पर प्लेइंग 11 और Dream11 टीम बनाई है। सो वीडियो को अंत तक देखिएगा और फाइनल अपडेट जो टीम का रहेगा, toss update playing 11 Dream11 team, वो टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो वहाँ पर हमें फॉलो जरूर कर लीजिएगा। Dream11 playing 11 official ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, डायरेक्टली आप सर्च कर सकते हैं और इसमें कोई स्पेस मत दीजिएगा और ऑफिशियल में ओ को कैपिटल रखिएगा। Dream11 playing 11 official search कीजिए और ज्वाइन कर लीजिए। सो गाइस, बात करते हैं इस मैच की। ये मैच है 21 जनवरी 2021 में खेला जाएगा 1:45 पीएम इंडियन टाइम के हिसाब से। Adelaide Oval, Adelaide में ये मैच खेला जाएगा, यानी कि स्ट्राइकर्स का होम ग्राउंड। वेन्यू स्टैट्स की बात करें तो टीम बैटिंग फर्स्ट यहाँ पे 56% विन करती है, टीम बैटिंग सेकंड 45 41% विन करती है और एक्सपेक्टेड फर्स्ट इनिंग स्कोर जो है 165 से 170 का नॉर्मली होता है। बट स्ट्राइकर्स अगर पहले बैट करती है तो ये स्कोर आपको 175 प्लस भी दिख सकता है, तो अच्छा खासा बैटिंग ट्रैक है। बात करें यहाँ पर आखिरी मैच की जो खेला गया था ग्यारह जनवरी 2021 में ही Melbourne Stars और AdelaideStrikers के बीच में, तो ये परफॉर्मेंस था उस मैच में प्लेयर्स का, आप एक बार देख लीजिए। जैसे कि स्टार्स की तरफ से स्टोइनिस ने 47 रन की पारी खेली थी, मैडिसन ने 48 रन की पारी खेली थी, एडम जंपा ने दो विकेट निकाली थी, मैक्सवेल ने एक विकेट, रेनबर्ड एक, हरीश रॉफ ने एक विकेट निकाली थी। इसके बाद स्ट्राइकर्स की तरफ से देखें तो फिल सॉल्ट ने इकतीस रन की पारी खेली थी, इक्कीस रन कैरी ने लगाए थे, छत्तीस रन की पारी वेल्स ने खेली थी, बाईस रन गिब्सन ने लगाए थे। इसके अलावा वैस आगर वॉरेल को दो दो विकेटें मिली थी, यहाँ पे राशिद खान को दो विकेटें मिली थी, हैरी कॉनवे को एक विकेट और ब्रिक्स को कोई विकेट नहीं मिली थी। तो ये आखिरी मैच था जो उस वेन्यू पे खेला गया था। अब बात करते हैं आखिरी मैच इन दोनों टीमों के बीच में, यानी कि AdelaideStrikers और Brisbane Heat के बीच में जो आखिरी मैच खेला गया था वो कैसा था। तेईस दिसंबर 2020 में इनके बीच में पहला आखिरी मैच खेला गया था, जो इस सीरीज का पहला मुकाबला भी था इनके बीच का, जिसमें आप देख सकते हैं स्ट्राइकर्स ने 150 बनाए थे और Brisbane Heat ने 148। स्ट्राइकर्स फेवरेट रहेगी, ध्यान रखिएगा। वेदरल्ड ने एक रन बनाया था, फिल सॉल्ट ने 25 लगाए थे, रेंशो ने 32 रन की पारी खेली थी, वेल्स ने इकतीस, मैथ्यू शॉर्ट 12, हैरी निल्सन 28, राशिद खान 9 रन और वॉरेल ने शून्य। इसके अलावा विकेटों की बात करें तो ब्रिक्स ने तीन विकेटें निकाली थी, पीटर सिडल ने दो विकेटें निकाली थी, राशिद खान दो विकेटें, वैस आगर एक विकेट और वॉरेल ने एक विकेट निकाली थी। Brisbane Heat की बात करें तो यहाँ से मैक्स ब्रंट 12 रन, डैन लॉरेंस ने 13 रन लगाए थे, कूपर ने 22 रन, पियर्सन ने 69 रन की पारी खेली थी, मुजीब ने 18 रन। इसके अलावा बॉलिंग में बात करें तो बार्लेट ने तीन विकेटें निकाली थी, विल्डरमत ने एक विकेट, स्टिकेट ने दो विकेटें, मुजीब को शून्य और लॉरेन को शून्य विकेटें मिली थी। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें दोनों ही टीमों की तो यहाँ पे देखने को मिलेगा स्ट्राइकर्स आगे है। हीट्स ने पाँच मैच विन करे हैं, स्ट्राइकर्स ने सात मैच विन करे वहीं अगर हीट पहले बैटिंग करती है तो दो मैचेस विन करे हैं, स्ट्राइकर्स ने तीन विन करे हैं। हीट अगर बाद में बैट करती है, सेकंड बैट करती है तो हीट ने तीन मैचेस विन करे, स्ट्राइकर्स ने चार विन करे। तो स्ट्राइकर्स थोड़ी सी ज़्यादा मजबूत है Brisbane Heat से, बट इतना ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं है। बात करें स्क्वाड्स की तो Brisbane Heat के स्क्वाड में दो इंक्लूजन हुए हैं, मार्नस लैबुशैग ने और इसके अलावा मिच स्वेप्सन। दोनों के दोनों अभी टेस्ट सीरीज में स्क्वाड में थे, बट अब आ गए हैं बिग बैश लीग में और दोनों का फॉर्म काफ़ी अच्छा है। खास करके मार्नस लैबुशैग ने काफ़ी बढ़िया इंप्रेसिव परफॉर्मेंस दिया है उन्होंने टेस्ट क्रिकेट में। एक्सपेक्ट करते हैं इस मैच में भी अच्छा करेंगे। मैं आपको बता दूं इनका बैटिंग पोजीशन जो है वो छः या सात के आसपास का रहता है, बट इस मैच में आपको चार नंबर पर बैटिंग करते देख सकते हैं, because चार नंबर पर अच्छा बैट्समैन इनकी टीम के पास है नहीं और मेरे हिसाब से ये जो बर्न्स को रिप्लेस करके आएंगे और नंबर चार पर खेलेंगे तो अच्छा खेल सकते हैं, ध्यान रखिएगा। ये बाकी का स्क्वाड है, आप इसको देख लीजिए। कैप्टनसी क्रिस लिन करेंगे। Adelaide Strikers की बात करें स्क्वाड की तो ट्रेविस हेड वापस आ चुके हैं और कैप्टनसी भी करेंगे और माइकल नेसर भी वापस आ चुके हैं टीम में। एलेक्स कैरी, वैसा अगर बाकी आप यहाँ पे सारा स्क्वाड देख सकते हैं। पीटर सिडल भी स्क्वाड में है, वेदरल्ड, वेल्स और वॉरल भी स्क्वाड में। प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है देखते हैं। Brisbane Heat की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो ब्रेंट ओपन करेंगे क्रिस लिन के साथ। नंबर तीन पे एज it is Denly दिखेंगे। नंबर चार पे मार्नस लैबुशैग ने आ सकते हैं बर्न्स की जगह पे। इसके बाद नंबर पाँच पे आपको ग्रिगरी दिख सकते हैं। नंबर छः पे आपको विल्डरमथ, उसके बाद पियर्सन, बेजलिस्ट और बार्लेट में से कोई एक खेल सकता है, स्टिकेट है, फिर स्वेप्सन है और मॉर्कल है। ये मेरे हिसाब से एक मजबूत प्लेइंग इलेवन रहेगी अगर Brisbane Heat खिलाती है तो। इसके बाद स्ट्राइकर्स की बात करें तो एलेक्स कैरी ओपन करेंगे फिल सॉल्ट के साथ। हालांकि लास्ट मैच में इन्होंने ओपन करा है, वैसे ये नंबर तीन चार पे बैटिंग करते हैं। हो सकता है कि रेंशो भी आपको ओपन करते हुए दिख जाए कैरी की जगह और कैरी आपको मिड ऑर्डर पे चार नंबर पे बैटिंग करते हुए दिख जाए। तो कैरी का जो बैटिंग पोजीशन है वो मैं आपको बता दूंगा लाइनअप के टाइम पे, और बाकी फिर टीम पे डिपेंड करता है वो कहाँ पे किसको खिलाना चाहते हैं। तो कैरी आखिरी मैच में ओपन करे थे सॉल्ट के साथ, तो वो करेंगे। नंबर तीन पे ट्रेविस हेड आएंगे। ट्रेविस हेड जो है बिग बैश लीग में नंबर तीन पे ही बैटिंग करते हैं और काफ़ी अच्छे स्टैट्स इनके आगे मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये आज की कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए काफ़ी अच्छे मटेरियल रहेंगे। नंबर चार पे रेंशो देखेंगे, फिर वेल्स है, फिर वेदरल्ड है। इसके बाद माइकल नेसर भी आएंगे। तो नेसर की आपको बता दूं बैटिंग में तो अच्छे स्टैट्स नहीं है क्योंकि अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती। जितने मैचेस में अपॉर्चुनिटी मिलती है बैटिंग एवरेज बीस का जाता है, बट वही है कि लगभग अगर हम बात करें तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट में ही बैटिंग आ पाती है, बाकी की तीस परसेंट मैचेस में बैटिंग नहीं आ पाती इन तक। बाकी बॉलर काफ़ी अच्छे हैं। इसके बाद कैमरून वेलेंटी सिडल में से कोई एक खेलेगा, ज़्यादा चांस सिडल का है। डेनियल वॉरेल, ब्रिक्स और वैसागर ये खेलेंगे। ये प्लेइंग इलेवन हो सकती है स्ट्राइकर्स की। बाकी देखिए अभी एक्स फैक्टर का चल रहा है तो इनको कोई इशू नहीं रहता ग्यारह प्लेयर का, क्योंकि इनको पता है इनके पास दो प्लेयर एक्स्ट्रा में होते ही हैं, तो कोई उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। मैं आपको कुछ स्टैट्स बताऊंगा जिसके बेस पे आप फिर यहाँ पर चूज कर सकते हैं अपने प्लेयर्स को। प्लेयर्स परफॉर्मेंस की बात करते हैं। सबसे पहले हीट्स की बात करें, हीट्स की तरफ से मैक्स ब्रेंट के अगर परफॉर्मेंसेस देखें तो इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंसेस है, कभी कभी अच्छा भी खेल जाते हैं, बट वही है कि कंसिस्टेंसी नहीं है और आप इन पर भरोसा ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। क्रिस लिन के साथ ओपन करेंगे, लिन थोड़े भरोसेमंद प्लेयर हैं और इस लाइनअप की अगर हम बात करें Brisbane Heat की तो इनके स्कोर सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट रहे, यानी कि हर मैच में स्कोर करा है क्रिस लिन ने। आप यहाँ पे परफॉर्मेंसेस देख सकते हैं जिसमें आखिरी मैच का सत्ताईस है, उसके पहले लगातार इन्होंने दो शतक और एक अर्ध सॉरी दो अर्धशतक और एक ऑलमोस्ट अर्धशतक इनका हुआ हुआ है। तो लगभग आप कह सकते हैं कि तीन इन्होंने अर्धशतक लगाए हैं इस मैच में क्रिस लिन ने। और इसके बाद डेनली है नंबर तीन पे बैटिंग करेंगे, परफॉर्मेंस इनका भी ठीक है बट थोड़ा सा स्लो खेलते हैं। मार्नस लैबुशेन ने नंबर चार पे आपको बैटिंग करते हुए देख सकते हैं, छोड़ने वाले प्लेयर बिल्कुल भी नहीं है, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है मार्नस लैबुशेन ने, इनको जरूर टीम में ट्राई कीजिए। इसके बाद ग्रिगरी हैं, ग्रिगरी की बात करें तो परफॉर्मेंस बैटिंग में इनका इतना अच्छा नहीं चल रहा है और बॉलिंग में भी उतना इनकी अपॉर्चुनिटी इनको नहीं मिल पा रही है। विल्डरमत की बात करें, शुरुआत में काफ़ी अच्छा खेले, बैटिंग भी काफ़ी अच्छी करी, बॉलिंग भी अच्छी करी, बट आखिरी कुछ मैचेस में बैटिंग में थोड़ा सा नीचे भी बैट करने आ रहा है और परफॉर्मेंस भी थोड़ा सा इनका गिरा है। हालांकि बॉलिंग में फिर भी अच्छी परफॉर्मेंस इनका इनकी तरफ से देखने को मिल रहा है, तो छोड़ने वाला प्लेयर ये भी नहीं है। इसके बाद जिमी पियर्सन की बात करें, रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा नहीं है, बट अगर इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड आप देखेंगे तो वो काफ़ी अच्छा है सामने वाले टीम के खिलाफ टीम के खिलाफ। इस बार बेजली की बात करें, बेजली का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं बहुत नीचे बैट करने आते हैं और लगभग हर मैच में एक दो ओवर कंफर्म बॉलिंग कर रहे हैं। इसके बाद मार्क स्टिकेट की बात करें, लास्ट मैच में विकेटें नहीं मिली बट उसके पहले हर मैच में विकेटें निकाली इस प्लेयर ने और टीम का सबसे बढ़िया बॉलर है, इसको आपको टीम में पिक करना ही करना है। स्वेप्सन की बात करें तो इन्होंने आखिरी जो सीरीज़ खेली थी वो ऑस्ट्रेलिया वर्सेज इंडिया खेली थी, जिसमें टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इन्होंने आ, खेला हुआ था। तो उस मैच में देख सकते हैं तीन विकेटें, एक विकेट, एक विकेट, ये इनका परफॉर्मेंस रहा था। तो लगभग हर मैच में विकेट निकाली थी और अलग ही डोमिनेशन रखा था इस मैच में। मॉर्कल की बात करें, पिछले जो उनके तीन चार मैच हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं। आखिरी जो दो मैच आप देख रहे हैं, दो विकेट एक विकेट, ये इसी बिग बैश लीग के मैचेस हैं और ये डेथ में बॉलिंग करते हैं तो एडवांटेज रहता है इनके पास विकेट निकालने का। स्ट्राइकर्स की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो एलेक्स करी का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, आखिरी दो मैचेस अच्छा परफॉर्मेंस नहीं चल रहा बट शुरुआत काफ़ी अच्छी रही थी, विकेट कीपर बैट्समैन है। इसके बाद फिल सॉल्ट की बात करते हैं, रिसेंट फॉर्म इनका आप यहाँ से देख सकते हैं, परफॉर्मेंसेज इनके काफ़ी अच्छे रहते हैं तो इनको आप जरूर टीम में पिक कीजिएगा। मोस्ट ऑफ द मैच में अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से रहा है। इसके बाद ट्रेविस हेड की बात करते हैं, इनका पहला मुकाबला होगा ये बिग बैश लीग का और अभी क्योंकि इंडिया ऑस्ट्रेलिया में बिजी थे टेस्ट मैचेस में तो उस इनको खेलने का मौका अभी तक नहीं मिल पाया, बट खेलेंगे तो आप स्टेट्स इनके देख ही सकते हैं, बिग बैश लीग में हमेशा अच्छा करते हैं। नंबर तीन पर बैटिंग करते हैं, टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है और हर मैच में लगभग एक दो ओवर बॉलिंग भी करते ही हैं ट्रेविस हेड। इनके परफॉर्मेंसेज आप देख सकते हैं पिछले कुछ मैचेस में बॉलिंग में भी अगर आप देखें तो उसमें ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, बट कभी कभी विकटें मिल जाती हैं, बाकी बैटिंग में तो हमेशा ही अच्छा कर रहे हैं। रेंशो की बात करें, ये भी लगभग हर मैच में एक आध दो ओवर कर लेते हैं और रिसेंट फॉर्म भी इनका ठीक ठाक ही दिख रहा है। नंबर पाँच पे बात करें तो वेल्स आपको बैटिंग करते हुए देख सकते हैं, वेल्स का परफॉर्मेंस आप यहाँ से देख लीजिए, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। इसके बाद आप वेदरल का परफॉर्मेंस पिछले तीन चार मैचेस से अच्छा नहीं चल रहा है, इनको थोड़ा सा नीचे बैट करने भी भेज रहे हैं, ये वैसे ओपनिंग जाने वाले प्लेयर हैं। इसके बाद नेसर की बात करते हैं, नेसर बैटर में बैटिंग में आपको बता चुका हूँ कि लगभग तीस चालीस परसेंट मैचेस में बैटिंग ही नहीं आ पाती नेसर की, बट बॉलर काफ़ी अच्छे हैं, कंसिस्टेंटली विकटें निकालते हैं। यहाँ पर आप परफॉर्मेंस इनका देख सकते हैं रिसेंट BBL में जो इनका चला हुआ है, यानी कि आखिरी BBL का रहेगा क्योंकि ये BBL का तो पहला मुकाबला है इनका। कैमरून वेलेंटी का परफॉर्मेंस बॉलिंग में आप यहाँ से देख लीजिए, पीटर सिडल का परफॉर्मेंस यहाँ से देख सकते हैं। सिडल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, अगर कल खेलते हैं तो वैस अगर के बाद सबसे बढ़िया बॉलर जो है वो पीटर सिडल साबित हो सकते हैं। इसके बाद वॉरेल का परफॉर्मेंस आप यहाँ से देख सकते हैं और डैनी ब्रिक्स का परफॉर्मेंस भी यहाँ से देख सकते हैं। आखिरी बार ब्रिक्स ने तीन विकेटें निकाली थी इसी सामने वाले टीम के खिलाफ।
अब बात करते हैं हेड टू हेड प्लेयर्स की बैटिंग में क्या परफॉर्मेंसेज रही। तो मैक्स ब्रेंट का देखते हैं सबसे पहले, जब आमने सामने टीमें भिड़ती हैं तो इनके प्लेयर्स का क्या परफॉर्मेंस रहता है, सीधी बात तो हम देख लेते हैं। मैक्स ब्रेंट ने पांच मैचेस खेले हैं अपोजिशन के खिलाफ, पांच इनिंग में पचपन रन है, ग्यारह का बैटिंग एवरेज है, तो नॉर्मल सा परफॉर्मेंस है, अच्छा परफॉर्मेंस इतना नहीं है। एलेक्स कैरी की बात करें, तीन मैचेस खेले सामने वाली टीम के खिलाफ, तीन इनिंग में बैटिंग करी है, नाइन्टी सिक्स रन है, बत्तीस का बैटिंग एवरेज है, विकेट कीपिंग के एक्स्ट्रा पॉइंट देते हैं। ट्रेविस हेड छः मैच खेले हैं, पांच बार बैटिंग आई है, एक सौ इक्यावन रन लगाए हैं और सैंतीस का इनका बैटिंग एवरेज बनता है, तो ये भी काफ़ी बढ़िया स्टैट है। यानी कि आप कह सकते हैं ट्रेविस हेड, एलेक्स कैरी ऐसे प्लेयर हैं जो कल के मैच में अच्छा स्कोर कर सकते हैं, थर्टी प्लस हम इनसे उम्मीद रख सकते हैं। क्रिस लिन की हम बात करें, क्रिस लिन ग्यारह मैच ग्यारह इनिंग एक वन नाइन्टी वन रन है, एवरेज इनका थोड़ा सा कम है इस टीम के खिलाफ। माइकल नेसर की बात करें, नौ मैच छः इनिंग इक्यासी रन है, बीस का बैटिंग एवरेज है। पियर्सन नौ मैच सात इनिंग दो सौ सत्ताईस रन है, पैंतालीस का बैटिंग एवरेज है। पियर्सन जो है वो काफ़ी अच्छा खेलते सामने वाली टीम के खिलाफ, क्योंकि शुरुआती विकेट गिर जाते फिर इनके पास मौका रहता है रन वगैरह लगाने का। रेंशो की बात करें, एक ही मैच खेला है, एक इनिंग में बत्तीस रन लगाए थे, बत्तीस का ही बैटिंग एवरेज है। फिल सॉल्ट तीन मैच तीन इनिंग निन्यानवे रन है, फोर्टी नाइन का बैटिंग एवरेज है, तो ये काफ़ी देखने वाली बात है। जॉन वेल्स की बात करें, छः मैच पाँच इनिंग एक सौ ग्यारह रन है, सत्ताईस का बैटिंग एवरेज है। फिल सॉल्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। वेदरल सात मैच सात इनिंग एक सौ तीस रन, इक्कीस का बैटिंग एवरेज। तो सॉल्ट को प्रेफर कीजिए, फिर वेल्स को प्रेफर कीजिए, उसके बाद आखिरी में वेदरल को करिए। बैटिंग पोजीशन भी इनका काफ़ी नीचे है, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स भी फिल सॉल्ट के सबसे ज़्यादा बेटर हैं। Head to head stats bowlers की अगर हम बात करें तो वैसा अगर का देख सकते हैं, दो मैच दो इनिंग तीन विकेट निकाली हैं, वन पॉइंट फाइव इनका विकेट्स पर इनिंग यानी कि डब्ल्यू पी आई है। बार्लेट की बात करें, एक मैच एक इनिंग तीन विकेट निकाली हैं, डब्ल्यू पी आई इनका तीन का है यानी कि विकेट्स पर इनिंग थ्री का है। एक ही मैच खेला हुआ है तो ये सैंपल साइज इतना आ, सही है नहीं, ज़्यादा सैंपल से बड़ा सैंपल साइज होगा तो ज़्यादा एक्यूरेट चीज़ें रहेंगी। डैनी ब्रिग्स की बात करें, एक मैच खेला है, एक इनिंग में तीन विकेट निकाली हैं, डब्ल्यू पी आई तीन का है। ट्रेविस हेड छः मैच तीन इनिंग में बॉलिंग करी है, तीन विकेट निकाली हैं, डब्ल्यू पी आई इनका वन का है, यानी कि ये पचास परसेंट मैच में बॉलिंग करते हैं, बट जब जब बॉलिंग करते हैं विकेट निकाल के जाते हैं ट्रेविस हेड। माइकल नेसर की बात करें, नौ मैचेस खेले हैं, नौ मैचेस में ही बॉलिंग करी है, नौ विकेट निकाली है, डब्ल्यू पी आई इनका वन का है। मार्क स्टिकेट की बात करें, छः मैच छः इनिंग आठ विकेटें निकाली हैं, W P I one point three three का है। स्विप्सन की बात करें, छः मैच छः इनिंग चार विकेटें निकाली हैं, डब्ल्यू पी आई इनका जीरो पॉइंट सिक्स सेवन का है। विल्डरमट दो मैच दो इनिंग एक विकेट निकाला है, डब्ल्यू पी आई इनका जीरो पॉइंट फाइव जीरो का है। तो ये रहा प्लेयर्स का परफॉर्मेंस, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको ये स्टैट्स चाहिए हैं तो स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली चले जाइए W W W dot fantasy express dot com, ठीक है। Fantasy Xpress जो हमारे चैनल का नेम है, सेम टू सेम वही आप डालेंगे और Fantasy Xpress डॉट कॉम आपको सर्च करके वहाँ पे आर्टिकल मिल जाएगा जिसमें सब कुछ ये दिया हुआ है। तो आप चाहे तो डायरेक्टली कॉपी कर लीजिए और फिर अपने नोट्स में पेस्ट कर लीजिए, फिर ड्रीम इलेवन टीम आप बना सकते हैं, ठीक है। सो गाइस, अब इसके अलावा टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, आप ड्रीम इलेवन की टीम देख लेते हैं।
सो गाइज ये मेरी Dream11 की टीम अभी रहने वाली है। वाइस कैप्टन में मैं ज़्यादा श्योर नहीं हूँ, क्रिसलिन का भरोसा नहीं हो सकता कि इस बॉलिंग लाइनअप के सामने क्रिसलिन अपना विकेट जल्दी दे दें, ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है। पर कैप्टन जो है वो ट्रेविस हेड सबसे अच्छे रहेंगे कल के मैच में, ध्यान रखिएगा। वाइस कैप्टन आप फिर भी सोच सकते हो, आपके पास ऑप्शन रहेंगे एलेक्स कैरी और क्रिसलिन के हेड टू हेड में। ग्रैंड लीग वगैरह में तो फिर आप ट्राई करने के लिए लाबू शेगने को भी ट्राई कर सकते हो, वैसा अगर बहुत अच्छे ऑप्शन है, टिकट बहुत अच्छे ऑप्शन है ग्रैंड लीग वगैरह के पर्सपेक्टिव से। बाकी हेड टू हेड में ट्रेविस हेड, एलेक्स कैरी और क्रिसलिन, ये दो तीन मेंबर चार मेंबर के लिए बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे कप्तानी वाइस कप्तानी के, जिसमें कैप्टन तो मेरे लगभग फिक्स रहेंगे ट्रेविस हेड, क्योंकि ये थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकते हैं और बैटिंग तो कंप्लीट अच्छी करते ही हैं, ठीक है। तो इसके अलावा मेरे पास फिल सॉल्ट है, लाबू चगने, क्रिसलिन है, रेंशो है, ट्रेविस हेड, नेसर, विल्डरमथ, वेस आगर, टिकट और मॉर्कल। इसके अलावा कुछ ऑप्शंस देख लेते हैं क्या क्या और ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में पियर्सन है, जिनके स्टैट्स काफ़ी अच्छे रहते हैं जब जब ये खेलते हैं स्ट्राइकर्स के खिलाफ, क्योंकि स्ट्राइकर्स क्या करते हैं हीट्स के शुरुआती विकेट निकाल देते हैं, तो पियर्सन के पास एक मौका रहता है रन स्कोर करने का, इन्होंने करा हुआ भी है, काफ़ी अच्छा है इनका स्टैट, तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कीजिए। इसके बाद बैटिंग सेक्शन में अगर हम देखें तो वेदरल्ड के स्टैट्स उतने अच्छे नहीं है, बैटिंग में भी बहुत नीचे आ रहे हैं, तो कोई मतलब नहीं इनको लेने का। वेल्स को फिर भी आप कंसीडर कर सकते हो, पाँच पे आएंगे बैटिंग करने। बंस की चांसेस काफ़ी कम है खेलने की कल के मैच में, ब्रंट इनकंसिस्टेंट है। इसके बाद और नीचे चलें तो यहाँ पे डेनली एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, इनको ट्राई कर सकते हैं। नंबर तीन पे ये बैटिंग करने आएंगे, बट मैं लाब, लाबू शैकने के साथ जा रहा हूँ, जिनका एक्सपेक्टेड है नंबर चार पे बैटिंग करना। बाकी लाइनअप के टाइम पे देखते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में ट्रेविस हेड, रेंशो, विल्डरमथ और नेसर को पिक कीजिए, जिसमें एक कंप्लीट ऑलराउंडर ट्रेविस हेड को कह सकते हैं। रेंशो तो फिर भी एक आधी ओवर कर रहे हैं, बट फिर भी बैटिंग में काफ़ी बढ़िया कर रहे हैं। विल्डरमथ बॉलिंग में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, बैटिंग में उतना अच्छा नहीं कर पा रहे। ग्रिगरी एक अच्छे ऑप्शन है ट्राई करने के लिए। अगर नेसर आपको पिक नहीं करने, अगर क्रेडिट कहीं से मेंटेन होते हैं तो ग्रिगरी को चाहे तो टीम में पिक कर सकते हैं। इसके बाद इतने अच्छे ऑप्शन है नहीं। बॉलिंग सेक्शन में वैस आगर है, पीटर सिडल अगर कल खेलते तो कोशिश रहेगी मेरी पीटर सिडल को कवर करने की। पीटर सिडल बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे स्ट्राइकर्स की तरफ से, ज़्यादा विकेटें निकाल निकाल सकते हैं। वैस आगर के बाद सेकंड बेस्ट बॉलर यही है मेरे हिसाब से पीटर सिडल अपनी टीम के, और विकेटें निकालते हैं। इस टिकट को मत छोड़िएगा, पिछले मैच में जरूर जीरो विकेटें निकाली इन्होंने, यानी कि विकेट नहीं मिली, बट टीम के सबसे बढ़िया बॉलर हैं और लगभग शायद अठारह विकेटें अभी तक टूर्नामेंट में निकाल भी चुके हैं। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शंस की बात करें तो ब्रिक्स ने आखिरी बार तीन विकेट निकाली थी। वॉरेल का परफॉर्मेंस उतना अच्छा है नहीं, वॉरेल शुरुआत में भी अपने पूरे ओवर कर देते हैं। वालेट को पिछले दो मैचेस से एक एक ओवर करने को मिल रहा है, हो सकता है इस मैच में खेलने को भी ना मिले। मॉर्कल डेथ में गेंदबाजी करते हैं, उनको मत छोड़िएगा। इसके बाद तो इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं, तो यही मेरी टीम बनती है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अपने हिसाब से देख लीजिए। कैप्टन मैंने ट्रेविस हेड को रखा है, वाइस कैप्टन फिर भी चेंज कर लेना, एलेक्स कैरी भी बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे। सो गाइस जब वीडियो को यहाँ पर करते हैं खत्म, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अगर आपने यूट्यूब चैनल फैंटेसी को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और इस वीडियो को आगे शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Okay guys, bye, best of.